दोस्तो बहुत बहुत स्वागत आपका हिंदी मिडियम के सबसे नमबरों चनल सुभव क्लासेश पर दोस्तो अगर आप क्लास्टर के स्टुडेंट हो तो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग चैप्टर और सबसे ज़्यादा इजी चैप्टर चैप्टर नमर 14 15 और 16 के टॉप 10 ऐस करूंगा तो आपसे रिक्वेश्ट इस वीडियो को सुरू से अंतक देखना क्योंकि इस तीन चैप्टर से आपके जैवाडू से टोटल 6 मार्क्स की कोशन पूछन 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 में बहु लग से तीन मार्क्स के और ध्यानिक जीवन में रसायां से 12 मार्क से सबसे इज पहली बात कि जो लॉंग कोशन इसे में बताऊंगा लॉंग कोशन को एक ही कोशन को तीन चार तरीके से घुमा कि आपके बोर इगजम पूछता है तो सबसे पहली बात कोशन सेम रहता है सिर्फ उसका पूछने का तरीका अलग हो जाता है तो जो बच्चे साही से नहीं और दूसरी बात यह chapter number 14, 15 और 16 के लगूत्री प्लस दिरगूत्री question है ठीक है मैं next 4 वीडियो बनाऊँगा जिसमे chapter number 1 से chapter number 13 तक के question आपको बताऊँगा ठीक है तो आपसे request चैनल को subscribe को जरूर रखना फी question का answer आपको description में एक link मिलेगा chemistry के सभी video यहाँ देखे उस पर आप click करोगे तो आपको सभी chapter के आपको NCRT के video मिल जाएंगे दूसरा आपको final shot मिलेगा जैसे एक chapter को एक ही video में गंटे मैंने खतम किया है तो आपको final shot देख लोगे तो आपको यह सारे question लग जाएंगे ठीक है जैसे वे कार्बोहाइट्र जो चोटे अड़ों में जल अबडिट नहीं हो सकते हैं मोनो सक्राइट कराते हैं इस टाइप के छोटे-छोटे question होते हैं ठीक है आप इनको जरूर तयार करना है जैसे star तता glucose में दो अंतर बताईए तो starch में आप लिख सकते हो कि starch पहली विलियंग के साथ गर्म करने पर cuprous oxide का लॉल अब छेप नहीं बनाता है जबकि जो आपका glucose रहता है वह बनाता है ठीक है आपके board exam के लिए काफी important और जैसे ध्यानिक जी होना चोटे-छोटे question पूछते है पूती रोधी या फिर आपका पूछ लेता है प्रती जैविक ठीक है तो यह जो question होते है यह चोटे-छोटे होते है मतला इसको काते है Africa अंटी ओडिक और पुछ लेगा तरह पुछ लेगा पुछ लेगा प्रती जिविक क्या होते है थो पूर्ती Cop रुदी में उहां पता सकते हो क्या से रसायन जो यहा तो शुचव जीवा का विनास करते हैं या उनकी वृद्धि को रोकते हैं वो पूति रोधि कराते हैं प्रतीयविक में आप simply लिख सकते हैं कि वहरा सानिक पदादreaming आप इन टापी वी कोश्चन अपने कोश्चन बेंग एंसी आर्टी चलूर तियार करना ठीक है तो मैं आपको बताता हूं वो 10 कोश्चन जो आपको लॉंग कोश्चन या पी जो तीन या पांच नमर में पूछ सकते हैं ठीक है तो पहला कोश्चन है मैं इस चैप्टर में जय कौँंस होता है और अड़ा होता है दाले होते हैं मचली से मास जोती है तो इस परूटिन के मुक से होते हैं इसको आपको अच्छे से डिफाइन करना क्लियर है second question जो इस chapter से पूछ लेता है dna पर टिपड़ी लिखिए आपको dna पर पूरा एकदम टिपड़ी करना ठीक है second question इस type question पूछेंगा तो तीन मार्क से पूछेगा ठीक है दूसरा question पूछेगा glucose तथा फ्रक्टोस में विभेद लिखी है अंतर लिखे ठीक है और अंतर तो dna तथा आरने में भी पूछ सकता है और glucose सुक्रोज में भी पूछ सकता है ठीक है तो आप इस type के तीनो question को आपको देखने है ठीक है dna रठा आरने में अंतर भी देख लेना अगर आपको फूल माक्स चाहिए ठीक अगर आपको 40 पचा चाहिए तो इस type के question त्यार करो लेकिन अगर फूल माक्स चाहिए तो इस type के इतने भी question related बन सकते है आपको surety चाहिए तो आपको मैं जुच टाइप के question बता रहा हूं आपको सभी question क्यार करने पड़ें ठीक है फूर्थ question जो फूशेगा प्रतियक का एक उधरण देना है ठीक है पाचवा question जो इस chapter का सबसे most important question है उस रसायनिक समिक्रण का उलेक कीजिए जिससे ग्यात होता है कि glucose में 5 हाइड्रोकसिल समूपस्तित हो ठीक है यह question पूछेगा ता आपको 5 मार्क से पूछेगा और जैवडू से एक 5 नंबर question आना पूछेगा ठीक है तो आपको इस question को जरूर त्यार करना ठीक है उस रसायनिक समिक्रण का उलेक कीजिए जिससे ग्यात होता है कि glucose में 5 हाइड्रोकसिल समूपस्तित होते हैं ठीक है तो यह 5 question आपको जैवडू से त्यार करने है अब जो आपको बहुलक से त्यार करने है ब इंका कहा उपियोग होता है आपको दोनों तीनों लिखना है ठीक है दोनों पॉलियमाइड पॉलिस्टर और फिनाल फार्मल डियाइड बहुलक ठीक है और यहीं पर जो साथवा question इसमें से पूछता है ब्यूना एन यह सबसे मोस्ट इंपोर्टन्ट है निमलिखित को स्व धनात्मक अपमाजर्क और रिडात्मक अपमाजर्क ठीक है यह तीन question आपके देनिक जीयन में रसायन की सबसे मोस्ट इंपोर्टन्ट है इधर आपके बहुलक के और यह 5 question सबसे मोस्ट इंपोर्टन्ट है आपके जैवड़ू के ठीक है लेकिन अगर आप चाहते हूं कि अ तो आई होप आपको यह question पसंद है अगर आप चाहते हूं इसके सभी question कब answer next video में discuss करूं तो इस वीडियो पर 500 लाइक कल तक आते हैं तो मैं उस पर वीडियो बना दूँगा इन सभी question का answer का ठीक है हेलो वैलकम अगर अब तक यूटूब के सबसे नंबर वन चैनल सुभम क्लासेस का आपने crash course नहीं जॉइन किया है तो जरूर जॉइन करें इसमें आपको सभी विशयो के notes, videos, important questions, last year paper और बचे वे महिने में आप किस तरीके से सभी विशयो के तयारी करें सब कुछ पताया जाएगा तो जाइन करने के लिए दिए गए WhatsApp पे contact करें, thank you so much.